हेलो दोस्तों, मैं prashant आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आज मैं आपको इस वीडियो में एक ऐसा टूल या फिर INDICATOR के बारे में बताने जा रहा हूं जो कि आपको TRAP से बचा सकता है, और अगर आप TRAP से बचेंगे तो आपका लॉस भी कम होगा और प्रॉफिट मेकिंग चांसेस इंक्रीज होगा। तो यहाँ पे हम चार्ट पे चलते हैं और देखते हैं कि वो हमें लॉस से कैसे बचाएगा। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मार्केट ने अपना बॉटम बनाया और इसके बाद मार्केट का अप ट्रेंड स्टार्ट है और मार्केट का अप ट्रेंड आपका यहाँ तक चला था। लेकिन क्या इस पार्टिकुलर जोन में मार्केट सिर्फ और सिर्फ इसी लाइन के थ्रू अपसाइड मोमेंटम दिखा है? ऐसा नहीं हुआ है। मार्केट ने कई बार RETRACEMENT भी दिखाया है और कई बार यहाँ पे हमें प्रॉफिट बुकिंग भी देखने को मिला है। देख सकते हैं मार्केट आपका यहाँ तक ऊपर गया था, इसके बाद देख सकते हैं यहाँ पे ये गिरावट दिखाया है, यहाँ पे एरो के साइड की तरफ देख सकते हैं यहाँ पे हमें गिरावट देखने को मिला है। और क्या होते हैं, मैक्सिमम लोग इसी गिरावट में, इसी प्रॉफिट बुकिंग जोन में पोजीशंस लेके TRAP हो जाते हैं, या नहीं तो यहीं पे पोजीशंस बनाने के चक्कर में क्या होता है, उनको नुकसान हो जाता है। तो इस पार्टिकुलर जोन में उनको पता नहीं चलता है ये जो RETRACEMENT है, ये जो प्रॉफिट बुकिंग जोन है, इसमें मार्केट कितना गिरावट दिखाएगा, कहाँ तक गिरेगा। लेकिन यहाँ पे हम जो टूल और INDICATOR का इस्तेमाल करेंगे, इस पार्टिकुलर जोन के बाद जो मार्केट गिरा है वो आपको एग्जैक्ट आइडिया दे देगा कि यहाँ पे अगर मार्केट नीचे जा रहा तो कितना नीचे जा सकता है। उसके बाद आप जो इस पार्टिकुलर पीरियड में TRAP हो जाते हैं और TRAP होकर नुकसान कर लेते हैं, वो नुकसान से आप बच जाएंगे। साथ ही साथ ये आपको क्या देगा, एक परफेक्ट आपको एंट्री पॉइंट भी ये बना के दे देगा। साथ ही साथ कहाँ पे एसएल लगाना और क्या आपका टारगेट प्राइस होगा वो भी वेल डिफाइंड और काफ़ी क्लियर कट बता देगा। इसके बाद देखिए वापस से मार्केट का अप ट्रेंड स्टार्ट हुआ, यानी मार्केट का अप ट्रेंड ही है, लेकिन उस अप ट्रेंड में भी बहुत सारे लोग गलत जगह पे बाई करके TRAP हो जाते हैं, गलत जगह पे एंट्री करके नुकसान कर बैठते हैं। उसके बाद देखिए मार्केट अप ट्रेंड स्टार्ट किया और फिर यहाँ पे गया और फिर यहाँ से हमें RETRACEMENT या फिर थोड़ा बहुत प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिला और मार्केट आपका इस पार्टिकुलर लेवल तक गिरा है। और मैक्सिमम लोगों का प्रॉब्लम ये रहता है कि इस पार्टिकुलर जोन में वो सही तरीके से ट्रेड नहीं कर पाते हैं और यहाँ पे एंट्री लेके वो क्या कर लेते हैं, वो नुकसान कर लेते हैं, TRAP हो जाते हैं। तो यही TRAP से वो पावरफुल INDICATOR आपको बचाएगा, जिसके बारे में अभी हम थोड़ी देर बाद आपको बताएंगे। तो क्लियर कट समझ में आ गया होगा कि इस वीडियो में हम किस टॉपिक के ऊपर बात करने जा रहे हैं। तो इस वीडियो में जो हम टूल या फिर बोल सकते हैं INDICATOR उसका इस्तेमाल करने जा रहे हैं, उसका नाम है FIBONACCI RETRACEMENT. इसके बेसिस पे हम इजीली आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि कहाँ पे आपके लिए TRAP बिछाया गया है, यानी यहाँ पे हम RETRACEMENT को आसानी से आइडेंटिफाई कर सकते हैं। और ये जो RETRACEMENT है वो आता कब है, अगर मार्केट अपसाइड मूव जा रहा है तो वहाँ पे हमें प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिलता है और उस प्रॉफिट बुकिंग में मार्केट कितना गिरेगा वो हमें आइडेंटिफाई करके देता है। यानी जो RETRACEMENT होता है शार्प अपसाइड और डाउनसाइड मूव के बाद वो हमें पता करके देता है। अगर मार्केट आपका नीचे गिरता है काफ़ी तेज़ी से और उसके बाद जो वहाँ पे शॉर्ट कवरिंग आता है, उस शॉर्ट कवरिंग में मार्केट कितना ऊपर जाएगा वो भी हमें ये पार्टिकुलर आइडेंटिफाई करके बता देता है। इससे क्या होता है, इससे आप TRAP नहीं होंगे और सही जगह पे एंट्री कर पाएंगे और सही जगह पे स्टॉप लॉस टारगेट प्राइस भी आप फाइंड कर पाएंगे। तो वही चीज़ मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ थोड़ी देर के बाद, इसलिए इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा ताकि इस तरह के वीडियो हम आगे जब भी बनाएं नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए और आप उस इंपॉर्टेंट वीडियो को मिस ना कर पाए। तो यहाँ पे इससे रिलेटेड कुछ पॉइंट है, सबसे पहले हम उसके ऊपर बात करना चाहेंगे। सबसे पहले FIBONACCI RETRACEMENT को हम यूज कैसे करेंगे, ये हमें क्या-क्या इंडिकेशन देता है। सबसे पहले अगर हम FIBONACCI RETRACEMENT के बेसिस पे एनालिसिस करते हैं तो ये हमें क्या बताता है, ये हमें करेक्शन बताता है। कब बताता है, शार्प अपसाइड या डाउनसाइड मूव के बाद। शार्प अपसाइड मूव के बाद जो करेक्शन आता है उसको हम लोग जनरली प्रॉफिट बुकिंग बोलते हैं, और शार्प डाउनसाइड मूव के बाद जो करेक्शन आता है उसको जनरली हम लोग शॉर्ट कवरिंग बोलते हैं। यानी ये आपको प्रॉफिट बुकिंग और शॉर्ट कवरिंग जोन, जो कि मोस्ट ट्रिकी जोन होता है जहां पे मोस्टली लोग TRAP होते हैं, उसी जोन में ये आपको हेल्प करने वाला, और उस जोन से अगर आप सही सलामत निकल जाते हैं तो फिर आप आसानी से बच सकते हैं। जैसे एग्जाम्पल में रोड पे आप गाड़ी चलाते होंगे, कुछ जगह लिखा रहता है एक्सीडेंट प्रोन जोन, तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा एक्सीडेंट होता है, तो वहाँ पे आपको सावधानी से चलना रहता है और उस पार्टिकुलर जोन से अगर आप निकल जाते हैं तो आपका एक्सीडेंट होने की प्रोबेबिलिटी काफ़ी कम हो जाता है। तो यही चीज़ मार्केट में यहाँ पे होता है, जो आपका शॉर्ट कवरिंग जोन होता है या प्रॉफिट बुकिंग जोन होता है, वहाँ पे TRAP होने और लॉसेस करने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं और उस पार्टिकुलर पीरियड को अगर आप सही सलामत निकाल लेते हैं तो फिर आप मार्केट से आसानी से प्रॉफिट बना सकते हैं। उसके बाद ये आपको हेल्प करता है न्यू पोजीशंस लेने में, यानी न्यू जगह पे कहाँ आपको एंट्री लेना वो सब कुछ आपको यहाँ पे बता देगा। यानी अगर मार्केट आपका अपसाइड की तरफ जा रहा और आपने बॉटम पे बाइंग नहीं किया है, उसके बाद भी आपको बहुत सारा अपॉर्चुनिटी मिलता है, तो सही जगह कहाँ होगा एंट्री लेने का वो भी आपको आइडेंटिफाई करके ये बता देगा। यानी यहाँ से हमें बहुत सारे इन्फॉर्मेशन देखने को मिलते हैं। उसके बाद इस वीडियो हम किस किस चीज़ के ऊपर फोकस करेंगे वो भी मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहला पॉइंट होगा कि TRAP से हम कैसे बचेंगे, फिर हमारा एंट्री पॉइंट क्या होगा, हमारा स्टॉप लॉस क्या होगा, टारगेट प्राइस क्या होगा, इन चार पॉइंट पे हमारा फोकस होगा यूजिंग FIBONACCI RETRACEMENT। चलिए चार्ट पे चलते हैं और इन सबको समझने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पे हम चार्ट पे वापस आ गए। अब देखिए आपका जो अपसाइड ट्रेंड है वो यहाँ से स्टार्ट हुआ है और ख़त्म कहाँ पे हुआ है, इस पार्टिकुलर जोन पे खत्म हुआ है, यानी अपसाइड मोमेंटम यहाँ से यहाँ तक चला है और यहाँ से यहाँ तक डायरेक्ट नहीं चला है। इस पार्टिकुलर जोन में कई बार वो डाउनसाइड मोमेंटम दिखा है, उन सबको छोड़ देते हैं। यहाँ से यहाँ तक जो अपसाइड मोमेंटम दिखा है, इसके बाद जो गिरावट दिखाया है वो गिरावट कहाँ तक रहेगा वो हम आइडेंटिफाई आसानी से नहीं कर सकते हैं। अगर हमें लगता है गिरावट यहीं तक रहेगा और यहाँ पे अगर हम क्या कर लेते हैं, एंट्री ले लेते हैं बाई साइड की तरफ, तो यहाँ पे क्या होगा, हमारा एसएल हिट होगा और यहाँ पे हम आसानी से TRAP हो सकते हैं। उसके बाद देखिए यहाँ तक अपसाइड मोमेंटम दिखाया, उसके बाद गिरावट दिखाया। अगर हमें लगता है कि यहीं तक गिरावट दिखाएगा और इस पार्टिकुलर लेवल पे अगर हम बाई कर लेते हैं तो क्या होगा, अगले दिन हमारा यहाँ पे एसएल हिट होगा और हम यहाँ पे नुकसान में आ जाएंगे। तो इस पार्टिकुलर जोन को हम कैसे आइडेंटिफाई करेंगे, जो RITRACEMENT हमें देखने को मिलता है वो कहाँ तक मिलेगा, उसके लिए क्या करेंगे, हम यहाँ पे RITRACEMENT अप्लाई करते हैं। FIBONACCI RITRACEMENT देख सकते हैं हमने कंप्लीट पूरी तरीके से अप्लाई कर दिया। अब इसको जो हमने अप्लाई किया, यहाँ से अपसाइड मोमेंटम स्टार्ट हुआ है और यहाँ पे खत्म हुआ है, यानी इस पार्ट पूरे पार्टिकुलर पीरियड में हमने इसको अप्लाई किया। उसके बाद यहाँ पे गिरावट दिखाया, देख सकते हैं पार्टिकुलर इस लेवल तक गिरावट दिखाया, यानी इसके बाद कहाँ तक RITRACEMENT लेगा, कहाँ तक करेक्शन लेगा, कहाँ तक प्रॉफिट बुकिंग जोन होगा, उन सबको ये आइडेंटिफाई करके मेरे सामने क्लियर कट रख दिया है। यानी अगर हमें यहाँ पे एंट्री लेना होगा, सबसे पहले हम यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे कैंडल में स्ट्रेंथ नहीं आया, गिरावट कंटिन्यू है। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे, यहाँ से जैसे ही RITRACEMENT लिया है, क्या करेंगे हम इस पार्टिकुलर पॉइंट पे अपना क्या कर सकते हैं, एंट्री ले सकते हैं। किस तरफ, बाई साइड की तरफ। टारगेट क्या होगा, अगला जो भी लाइन होगा ये टारगेट प्राइस होगा। तो देख सकते हैं काफ़ी क्लियर कट हमें लेवल्स दे रहा है और इसके बेसिस पे जो ट्रेडिंग डिसीजंस लेना होगा वो हमारा काफ़ी आसान हो जाएगा। तो यहाँ पे चलते हैं, अब हम एक एक करके लेवल समझते हैं। सबसे पहले देखिए यहाँ से अपसाइड मोमेंटम स्टार्ट हुआ है और यहाँ तक गया है और इसके बाद यहाँ पे गिरावट दिखाया, फिर इसके बाद अपसाइड मोमेंटम आपका यहाँ तक गया, फिर यहाँ पे करेक्शन लिया, फिर यहाँ तक आया, फिर यहाँ पे करेक्शन लिया। तो सारे जो पार्टिकुलर पार्टिकुलर पीरियड है, जो जोन है, उन सबको छोटे-छोटे पार्ट में डिवाइड करके देखते हैं कि यहाँ पे अगर हम FIBONACCI RITRACEMENT अप्लाई करते हैं तो हमें ये कैसे हेल्प करता है, जो चार पॉइंट आपको मैंने बताया था उसके बेसिस पे। तो यहाँ पे हम वापस से चार्ट पे आ गए और देख सकते हैं यहाँ पे हम निफ्टी 50 का ही चार्ट ले रहे हैं, वो भी 15 मिनट का। और इसके बेसिस पे आप चाहो तो इंट्राडे ट्रेडिंग भी कर सकते हो, बीटीएससी ट्रेडिंग भी कर सकते हो, स्विंग ट्रेडिंग भी कर सकते हो, शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग भी कर सकते हो। तो कोई भी ट्रेडिंग में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो और कोई भी टाइम फ्रेम में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो। और यहाँ पे आपको इसका इस्तेमाल कैसे करना है, आप इस्तेमाल करना जानते ही होंगे, नहीं जानते तो मैं आपको छोटा सा ट्रिक बताता हूँ। जो यहाँ पे बॉटम बनाता, अगर हम अप ट्रेंड की बात करें तो अप ट्रेंड में जो बॉटम बनाता है वहाँ पे आपको 100% ला के रखना है, 100% वाला लाइन, और जो आपका टॉप बनाता है वहाँ पे आपका 0% वाला लाइन ला के रखना। बाकी सारा का सारा ऑटोमेटिकली आपका सेट हो जाएगा, ज़्यादा कुछ नहीं करना। FIBONACCI RITRACEMENT आप सबके ब्रोकरेज फॉर्म जो भी ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म दिया होगा उसमें अवेलेबल होगा ही होगा, नहीं तो ट्रेडिंग व्यू के ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म में फ्री में ये अवेलेबल है, वहाँ पे जाके भी आप इसको यूज कर सकते हैं।
अब देखिए यहाँ पे हम क्या कुछ कर सकते हैं। यहाँ पे हमने सेट कर दिया, 100% बॉटम पे रख दिया और 0% टॉप पे रख दिया। तो यहाँ पे देखिए यहाँ से ही अपसाइड मोमेंटम स्टार्ट हुआ और अपसाइड मोमेंटम यहाँ तक चला और उसके बाद यहाँ पे हमें RITRACEMENT देखने को मिला और RITRACEMENT के बाद यहाँ पे क्या बना, RITRACEMENT के बाद यहाँ पे एक पैटर्न बना है जिसको हम लोग बोलते हैं फ्लैग पैटर्न। और जो यहाँ पे हमने FIBONACCI RETRACEMENT यूज किया है, यहाँ पे इस पार्टिकुलर लेवल में RITRACEMENT कहाँ तक दिखाया है, 23.6% तक यहाँ पे ये RITRACEMENT दिखाया, यानी इस पार्टिकुलर लेवल तक RITRACEMENT दिखाया। अब हम इसको कैसे आइडेंटिफाई करेंगे कि कहाँ तक RITRACEMENT दिखाएगा। जैसे यहाँ पे देखा कि दो कैंडल ने लगभग सेम टॉप बनाया और यहाँ पे प्राइस नीचे साइड की तरफ जा रहा, तो जैसे यहाँ पे हमें आइडिया मिल रहा कि प्राइस नीचे साइड की तरफ जा रहा, तो हम यहाँ पे क्या यूज करेंगे, FIBONACCI RETRACEMENT हम उसी टाइम पे यूज करेंगे। नीचे 100% और ऊपर 0% लगा देंगे। उसके बाद ये लाइन आपका यहाँ तक आएगा, यानी जो RITRACEMENT हमें देखने को मिलेगा सबसे पहला यहाँ तक हमें देखने को मिलेगा। अगर इसके बाद भी रेड कैंडल में स्ट्रेंथ दिखता है और इस लेवल को ब्रेक करके नीचे आता है तो अगला RITRACEMENT आपका इस पार्टिकुलर लेवल तक देखने को मिलेगा। यानी RITRACEMENT यहाँ पे हमें कहाँ तक देखने को मिलेगा वो हमें क्लियर कट आइडिया दे दिया। उसके बाद क्या हुआ, देखिए इस पार्टिकुलर लेवल तक RITRACEMENT दिखाया, उसके बाद ये रेड कैंडल है, इसी में नीचे में हमें अच्छा खासा क्या देखने को मिल गया, टेल देखने को मिल गया, अच्छा खासा शेडो देखने को मिल गया। मतलब यहाँ पे सेलर्स का दबदबा जरूर है, लेकिन यहाँ पे क्या हुआ, बायर भी एक्टिव हो गया। कैंडल स्टिक के बारे में ऑलरेडी मैंने बता दिया, अगर कोई भी कैंडल स्टिक हो, इस तरह का रेड ही कैंडल क्यों ना हो, नीचे में अगर अच्छा खासा टेल हमें देखने को मिल रहा है, मतलब दबदबा सेलर्स का है, लेकिन बायर्स भी यहाँ पे बहुत ज़्यादा एक्टिव हो चुके हैं और आगे आने वाले टाइम में बायर्स ने यहाँ पे टेक ओवर किया और उसके बाद क्या बन गया, इनगल्फिंग बुलिश कैंडल बन गया। यानी अब यहाँ पे प्राइस आपका वापस से अप ट्रेंड में आ गया, जो RITRACEMENT था वो यहाँ पे खत्म हो गया। तो अब अगर आपको यहाँ पे एंट्री लेना है तो परफेक्ट एंट्री पॉइंट क्या बनेगा, ये मेरा परफेक्ट एंट्री पॉइंट बन जाएगा। एंट्री पॉइंट के लिए भी दो तीन फॉर्मूला वो मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले यहाँ पे आपको समझ लेना, ये हमारा एंट्री पॉइंट बन जाएगा। स्टॉप लॉस इस पैटर्न का जो भी लोएस्ट पॉइंट है वो हमारा एसएल के रूप में काउंट करेगा और टारगेट प्राइस क्या होगा, वापस से ये जो लेवल है ये हमारा क्या बन जाएगा, टारगेट प्राइस बन जाएगा। तो इस तरीके से आप जो अपसाइड मोमेंटम है उसमें सही जगह पे आप एंट्री फाइंड कर सकते हैं। और इसके बाद देख सकते हैं प्राइस आपका ऑल द वे काफ़ी ऊपर तक गया। इसके बाद अगर हम देखें तो प्राइस देख सकते हैं कितना ऊपर गया, यानी इस अपसाइड मोमेंटम में जो हमने यहाँ पे एंट्री मिस कर दिया था उसके बाद हमें यहाँ पे परफेक्ट एंट्री पॉइंट भी दिया, यानी ये हमारा परफेक्ट एंट्री पॉइंट बनेगा। तो यहाँ पे हम जो एंट्री पॉइंट फाइंड करेंगे वो किस बेसिस फाइंड करेंगे उसके ऊपर आएंगे, लेकिन उससे पहले पहला पॉइंट क्या था कि हमें TRAP से कैसे बचा रहा है।
अब आप लोगों को समझ में आया ही नहीं होगा कि हमें TRAP से कैसे बचा रहा है। देखिए इस पार्टिकुलर जोन में मार्केट गिरा है। अब बहुत सारे लोग क्या करते हैं, इसी पार्टिकुलर जोन में अलग-अलग जगह पे एंट्री लेते हैं, एंट्री लेने के पीछे पागल रहते हैं और जल्दबाजी में कहीं-कहीं पे एंट्री ले लेते हैं। कुछ लोग यहाँ पे एंट्री ले लेंगे, कुछ लोग यहाँ पे एंट्री ले लेंगे स्टॉप लॉस यहाँ पे लगा के। तो जो भी लोग यहाँ पे, यहाँ पे या यहाँ पे किसी भी पार्टिकुलर लेवल पे एंट्री लेंगे, स्टॉप लॉस आपका यहीं पे रहेगा, जो कि सही लेवल रहेगा स्टॉप लॉस लगाने का। उसके बाद क्या होगा, उन सब लोगों का एस एल हिट होगा और जैसे ही एस एल हिट करेगा उसके बाद क्या होगा, प्राइस आपका यहाँ से अपसाइड की तरफ जाना लगेगा, यानी एस एल हिट किया आपका और प्राइस यहाँ से ऊपर जाने लग गया। तो इसलिए कई बार आपके साथ ऐसा हो रहा होगा कि जहाँ पे आपने स्टॉप लॉस लगाया उस स्टॉप लॉस को हिट करके प्राइस वापस से ऊपर चला गया, यानी ऐसा लग रहा है कि मार्केट सिर्फ मेरा स्टॉप लॉस हिट करने के लिए आया था, लेकिन मार्केट के पास इतना टाइम नहीं है कि सिर्फ आपका एक स्टॉप लॉस हिट करने के लिए नीचे आएगा। मार्केट में और भी बहुत कुछ देखने को मिलता है। ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि आपने एंट्री गलत जगह पे लिया और यहाँ पे आप TRAP में फंस गए, जो TRAP आपके लिए बिछाया गया था उस TRAP में आप फंस गए और अल्टीमेटली आपको नुकसान हुआ। इस तरीके से आपको ये बता देता है कि आपको एंट्री किस पार्टिकुलर पॉइंट पे लेना है। उसके बाद अब यहाँ पे हमें कंफ्यूजन रहता है कि हम एंट्री किस क्राइटेरिया के बेसिस पे लें। हमने तो बोल दिया यहाँ पे आप एंट्री ले लो, लेकिन हमें उम्मीद है कि आप लोगों को समझ में नहीं आया होगा कि एंट्री कहाँ पे लेना, और इसी को लेके बहुत सारे क्वेरीज कमेंट सेक्शन में आते रहते हैं। तो यहाँ पे आपको एंट्री एग्जैक्ट क्या लेना उसके लिए मैं आपको दो तीन चीज़ बताता हूँ, वो आपको ध्यान रखना हमेशा रिवर्सल के बाद अगर आप एंट्री लेते हैं। सबसे पहला, अगर आपका इनगल्फिंग बुलिश कैंडल बन जाए तो आपको उस कैंडल जैसे ही क्लोज हुआ उसके बाद अगला कैंडल जैसे ही ओपन होगा वहां पे आपको एंट्री ले लेना। देखिए ये कैंडल जैसे ही क्लोज दिया, अगला कैंडल जैसे ही ओपन हुआ, ये मेरा क्या बन जाएगा, ये मेरा एंट्री पॉइंट बन जाएगा और इसका जो भी लोएस्ट पॉइंट है ये मेरा एसएल बन जाएगा और अगला जो भी है ये मेरा टारगेट प्राइस बन जाएगा। तो यहाँ पे हम FIBONACCI RETRACEMENT को यूज़ करें तो ये हमें एंट्री पॉइंट तो हमने डिसाइड कर लिया, स्टॉप लॉस और टारगेट प्राइस ये हमें खुद ब खुद बना के दे रहा, उसमें ज़्यादा हमें मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पे हमने एक जो छोटा सा अपसाइड मोमेंटम दिखाया था, एक जो पार्टिकुलर फेज में अपसाइड मोमेंटम दिखाया था उसको हमने समझ लिया। अब यहाँ पे देखिए इसके बाद भी अपसाइड मोमेंटम कंटिन्यू रहा है और इसके बाद भी यहाँ से हमें RETRACEMENT देखने को मिला है। तो अब हम क्या करेंगे, नीचे में जो हमारा 100% है वो वहीं पे रहेगा और 0% को हम लेके यहाँ तक आएंगे। उसके बाद हम देखेंगे कि जो RETRACEMENT है उसके बारे में हमें आइडिया दे रहा है या नहीं दे रहा। वीडियो का लेंथ थोड़ा लंबा हो रहा है, लेकिन यहाँ पे आपको एक काफ़ी अच्छा कॉन्सेप्ट सीखने को मिल रहा है जो कि आपको क्या करेगा, लॉस को अवॉइड करेगा और यही चीज़ आपके एक्यूरेसी लेवल को सही करेगा। क्योंकि मार्केट में प्रॉफिट तो सब लोग कमाते हैं एक ना एक बार, प्रॉब्लम क्या होता है, प्रॉफिट से ज़्यादा आप लोग लॉस कर बैठते हो और यही लॉस को आपको अवॉइड करना, फिर आप प्रॉफिट ऑटोमेटिकली बना लोगे। और वही चीज़ सीखना, और ये चीज़ सीखने के लिए आपको टाइम देना पड़ेगा। अगर आप टाइम नहीं दे पा रहे हो तो फिर मार्केट में भी टाइम देने का कोई फ़ायदा नहीं है, फिर आप घर बैठ के कुछ और काम कर सकते हो। यहाँ से अपसाइड मोमेंटम स्टार्ट हुआ, और यहाँ तक अपसाइड मोमेंटम चला है, यानी यहाँ पे हमने 100% रखा और यहाँ पे हमने 0% रखा, यानी यहाँ से यहाँ तक अपसाइड मोमेंटम दिखाया। उसके बाद यहाँ पे हमें RITRACEMENT वापस से देखने को मिला, प्राइस आपका वापस से गिरना स्टार्ट हुआ। जैसे ही प्राइस आपका यहाँ तक गिरा, आपको यहाँ पे क्या आइडिया मिल गया कि प्राइस कहाँ तक गिर सकता है। हमें आइडिया मिला कि प्राइस आपका इस पार्टिकुलर लेवल तक आ सकता है, इस पार्टिकुलर लेवल तक गिर सकता है। और इसके पास आने के बाद अगर आपका अपसाइड मोमेंटम दिखाया तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, बाई साइड की तरफ एंट्री लेंगे। और बाई साइड की तरफ एंट्री कब लेना, मैंने आपको एक एग्जांपल वहां पे दिया था कि इनगल्फिंग बुलिश कैंडल का फॉर्मेशन होना चाहिए, लेकिन वही एक क्राइटेरिया नहीं है, यहाँ पे कुछ और क्राइटेरिया के ऊपर हम बात करेंगे। अब देखिए प्राइस आपका यहाँ से नीचे आया, अब इस पार्टिकुलर लाइन को टच नहीं किया। कई बार आपको यहाँ पे भी कुछ कुछ गेम किया जाएगा, क्योंकि मार्केट को भी पता है कि बहुत सारे लोग FIBONACCI RITRACEMENT भी यूज करते हैं, इसलिए क्या किया, इस लाइन को टच नहीं किया, यहाँ से थोड़ा ऊपर पहले ही रिवर्सल दिखा दिया। और जैसे ही हमें ग्रीन कैंडल का फॉर्मेशन देखने को मिले जिसमें नीचे में लंबा टेल हो, या फिर रेड कैंडल का भी फॉर्मेशन देखने को मिले जिसमें नीचे में लंबा टेल हो, यानी जितना बॉडी साइज है उससे एटलीस्ट आपका डेढ़ से दो गुना ज़्यादा टेल होना चाहिए। जैसे ये टाइप का कैंडल हमें मिलेगा तो इसके बाद जो भी अगला कैंडल ओपन होगा वहां पे हम क्या लेंगे, वहां पे हम एंट्री लेंगे। यानी एंट्री करने का मेरा दूसरा कैरेक्टरिस्टिक्स या फिर क्राइटेरिया हमने आपको बताया, ये चीज़ आपको ध्यान रखना। पहला क्या था, इंगल्फिंग बुलिश कैंडल बनते ही हम क्या करेंगे, एंट्री लेंगे। दूसरा, अगर आपका कोई भी कैंडल बना है, चाहे रेड हो या ग्रीन हो, नीचे में अगर हमें अच्छा खासा टेल देखने को मिल गया तो उसके बाद अगला कैंडल जो भी फॉर्म होगा उस पर यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ एंट्री लेंगे। और यहाँ पे इस कैंडल पे देखिए, इसके आसपास आया ग्रीन कैंडल बना, नीचे में अच्छा खासा टेल है, मतलब इस लेवल पे हम क्या करेंगे, एंट्री लेंगे। और उसके बाद टारगेट प्राइस क्या होगा, मेरा ये टारगेट प्राइस बन जाएगा। एसएल की बात करें, इस पैटर्न का लोएस्ट पॉइंट जो कि ये है, ये हमारा एसएल हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे सेफ्टी के लिए इस लाइन को हम एज ए स्टॉप लॉस के रूप में यूज करेंगे। यानी हमने एंट्री पॉइंट फाइंड किया, उसके बाद स्टॉप लॉस और टारगेट प्राइस कौन वेल डिफाइन मुझे दे रहा है, FIBONACCI RITRACEMENT मुझे एंट्री और टारगेट और स्टॉप लॉस वेल डिफाइन यहाँ पे हमें पता करके बता रहा। उसके बाद एक और चीज मैं आपको यहीं पे बता देता हूँ, एंट्री कौन कौन से कैंडल पे लेना। सबसे पहला बुलिश इनगल्फिंग, दूसरा आपका इस तरह का टेल कैंडल का फॉर्मेशन हो, या फिर अगर छोटा छोटा ग्रीन कैंडल फॉर्म हो रहा, लगातार दो ग्रीन कैंडल फॉर्म हो, चाहे जैसा भी फॉर्म हो। उसके बाद तीसरा ग्रीन कैंडल फॉर्म होते ही हम क्या करेंगे, यहाँ पे बाई साइड की तरफ चले जाएंगे। लेकिन ये दो कैंडल का स्ट्रेंथ कम होना चाहिए। अगर एक कैंडल का भी स्ट्रेंथ ज़्यादा है या फिर नीचे में टेल है तो हम सिंगल कैंडल स्टिक के बेसिस पे बाई साइड की तरफ जाएंगे, अगर बुलिश इनगल्फिंग है या फिर नीचे में टेल है। अगर उस तरह का नहीं है तो हम दो ग्रीन कैंडल का वेट करेंगे। इन तीन क्राइटेरिया के बेसिस पे क्या करेंगे, हम बाई साइड की तरफ एंट्री लेंगे।
तो यहाँ पे सिंगल कैंडल स्टिक ने हमें क्या कर दिया, बाई साइड की तरफ एंट्री लेने को बोल दिया। अब यहाँ पे वापस से प्राइस यहाँ पे गया और अपने टारगेट को हिट कर दिया। यहाँ पे हम प्रॉफिट बुक करके निकल जाएंगे, क्योंकि हमने जो एंट्री लिया वो सही जगह पे एंट्री नहीं लिया, हमें जल्दी प्रॉफिट बुक करके निकलना पड़ेगा और हमें अच्छा खासा अपॉर्चुनिटी दिया प्रॉफिट बुक करने का। वापस से प्राइस नीचे आया, अब नीचे आया तो यहाँ पे भी हम वेट करेंगे कि इसके आस, इसके आसपास हमें क्या दिखना चाहिए, नीचे में टेल दिखना चाहिए, बुलिश इनगल्फिंग दिखना चाहिए या फिर लगातार दो ग्रीन कैंडल दिखना चाहिए। देखिए इसके आसपास आया, यहाँ पे दिखा है तीनों में से कोई टाइप का कैंडल नहीं दिखा है, तो यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ नहीं जाएंगे, ये हमें सही एंट्री पॉइंट नहीं बता रहा। उसके बाद प्राइस आपका नीचे साइड की तरफ गिरा, उसके बाद ए आपका ग्रीन कैंडल का फॉर्मेशन किया जो कि ज़्यादा स्ट्रेंथ नहीं है। अगला ग्रीन कैंडल का फॉर्मेशन किया जिसमें हमें अच्छा खासा स्ट्रेंथ देखने को मिल रहा है, यानी यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हमारा एंट्री पॉइंट बन जाएगा बाई साइड की तरफ। एसएल लोएस्ट पॉइंट, यानी ये हमारा एसएल आ जाएगा। प्राइस नीचे आया लेकिन एसएल को हिट नहीं किया। उसके बाद प्राइस आपका ऑल the way ऊपर साइड की तरफ निकला है और ये हमारा टारगेट प्राइस रहता, तो यहाँ पे इससे ऊपर ही निकला, यानी इसने टारगेट प्राइस को हिट किया, एसएल हिट नहीं हुआ। यानी यहाँ पे देख सकते हैं हमने कई बार ट्रेड एग्जीक्यूट किया, सारा का सारा बार टारगेट हिट किया और सेम तरीके से आप इसको लाइव मार्केट में इंप्लीमेंट कर सकते हो। और सब जो तरीका रहता है उसको लाइव मार्केट में इंप्लीमेंट करना थोड़ा सा मुश्किल होता है, लेकिन आप इसको आसानी से लाइव मार्केट में इंप्लीमेंट कर सकते हो। कब कर सकते हो? अगर RETRACEMENT हमें देखने को मिलता है तब, क्योंकि इसका नाम ही है FIBONACCI RETRACEMENT। उसके बाद देखिए तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो मेरा हंड्रेड परसेंट है वो इसी पॉइंट पे है। अब जीरो परसेंट काफ़ी ऊपर आके इस पार्टिकुलर पॉइंट पे होगा, यानी अब जो अपसाइड मोमेंटम है वो यहाँ से यहाँ तक देखने को मिला। उसके बाद यहाँ पे हमें RETRACEMENT यानी प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिला। अब यहाँ पे प्राइस आपका नीचे साइड की तरफ गिर रहा है। अब यहाँ पे आने के बाद थोड़ा सा रुका है, यानी इस लेवल पे थोड़ा सा प्राइस रुका है। अब यहाँ पे हम एंट्री कैसे लेंगे? एंट्री के लिए मैंने दो चीज़, दो तीन क्राइटेरिया आपको बताया था। पहला बुलिश इनगल्फिंग होना चाहिए, दूसरा नीचे में अच्छा खासा टेल होना चाहिए और तीसरा दो छोटा छोटा ग्रीन कैंडल का फॉर्मेशन एटलीस्ट होना चाहिए। तो यहाँ पे एक छोटा सा ग्रीन कैंडल दूसरा फॉर्म होता तो बाई करते हैं, लेकिन उसके बाद दूसरा फॉर्म नहीं हुआ और जो क्राइटेरिया हमने सेट किया था उसके बेसिस पे यहाँ पे हम TRAP से बच गए और प्राइस फिर नीचे आया। नीचे में यहाँ पे देख सकते हैं ग्रीन कैंडल बनाया जिसमें नीचे में अच्छा खासा टेल है, यानी बॉडी से दो गुना हमें क्लियर कट टेल देखने को मिल रहा है। चार्ट पे हो सकता है क्लियर देखने को ना मिले, लेकिन अगर आप निफ्टी के चार्ट को ओपन करेंगे तो आपको ये इस पर्टिकुलर पीरियड पे आएंगे तो आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे हम अगला कैंडल ओपन होते ही हमारा क्या बनेगा, ये हमारा एंट्री पॉइंट बनेगा बाई साइड की तरफ। एसएल इसी का लोएस्ट पॉइंट बन जाएगा, टारगेट प्राइस ये पार्टिकुलर पॉइंट होगा और इसने टारगेट प्राइस को आसानी से हिट कर दिया और टारगेट प्राइस हिट करते ही फिर से आपका नीचे साइड की तरफ आया और फिर से यहाँ से RETRACEMENT दिखाया, फिर यहाँ पे हम एंट्री करेंगे, ये हमारा टारगेट प्राइस होगा, टारगेट प्राइस हिट किया। तो इसी तरीके से यहाँ पे हम मल्टीपल एंट्री ले सकते हैं। फिर यहाँ पे आपका यहाँ से RETRACEMENT दिखाया, फिर यहाँ पे हम एंट्री करेंगे, फिर टारगेट प्राइस हिट किया, फिर यहाँ से RITRACEMENT दिखाया है, फिर यहाँ पे हम एंट्री लेंगे, लेकिन इस पार्टिकुलर जोन में एसएल हिट हुआ, यानी यहाँ पे हमने लगभग five to six time trade execute किया, सिर्फ एक बार यहाँ पे इसने एसएल हिट किया। तो इसी तरीके से आप इसके बेसिस पे मल्टीपल ट्रेड ले सकते हो इंट्राडे में भी। देख रहे हैं यहाँ पे सारा काम हम इंट्राडे लेवल के बेसिस पे ही कर रहे हैं, तो यहाँ पे आप इस स्ट्रेटजी को या फिर इस टूल या फिर INDICATOR को आप इस्तेमाल इंट्राडे में भी कर सकते हैं। और इसी तरीके से आप यहाँ पे और भी सेटअप तैयार कर सकते हो। बैंक निफ्टी में भी हमने सेटअप तैयार किया है, इसको यहाँ पे मैं उतना डिटेल से एक्सप्लेन नहीं करूँगा क्योंकि टाइम बहुत ज़्यादा लग जाएगा। और इसी तरीके से मैंने रिलायंस का भी फाइंड किया है। और इसी तरीके से एग्जांपल आप टीसीएस का भी ले सकते हैं। यहाँ पे भी FIBONACCI RETRACEMENT के जरिए आप अप ट्रेंड या फिर डाउन ट्रेंड में मल्टीपल ट्रेड ले सकते हैं, इंट्राडे लेवल के बेसिस पे, बीटीएसटी बेसिस पे, स्विंग लेवल या फिर शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग भी यहाँ पे आप कर सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं ये कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया होगा। अगर इससे रिलेटेड कुछ भी डाउट या फिर कंफ्यूजन है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, नहीं तो आप हमें कॉल भी कर सकते हैं, आपको फ्री ऑफ कॉस्ट एक्सप्लेन किया जाएगा, कोई एक्स्ट्रा चार्ज आपसे नहीं लिया जाएगा। सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।